दोस्तों, यहाँ पे एक नया भर्ती निकल के आ रहा है। Institute of Plasma Research IPR and DAE Department of Atomic Energy के कॉम्बिनेशन में एक नया भर्ती है। तो इस वीडियो में मैं पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ और हाँ, उसके साथ मैं दो जॉब अपडेट देने वाला हूँ जो Relevel के द्वारा पब्लिश हुआ है। Relevel टेस्ट आपको फ्री में देना होगा, वहाँ पे आप लोग को प्राइवेट जॉब मिल सकता है। जो मैं आप लोग को अभी बताने वाला हूँ वो है government job. Department of Atomic Energy and IPR Institute of Plasma Research दोनों की कॉम्बिनेशन में एक नया भर्ती आया है। चलिए मैं आप लोग को स्क्रीन पे लेके चलूंगा, वहां पे डिटेल में बताऊंगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो दोस्तों, ये है इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट और ये है application portal Institute of Plasma Research का ये कैरियर पोर्टल है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो advertisement for the project scientific assistant, इसके लिए यहाँ पे भर्ती है। यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई भी कर सकते हो और हिंदी में एडवर्टाइजमेंट है, इंग्लिश में भी है। इसका डायरेक्ट लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूँ। और यहाँ पे मैं बोलना चाहूँगा ये जॉब है टेन ईयर बेसिस में, अगर आप इंटरेस्टेड हो वीडियो को कंटिन्यू करना। तो ये रहा दोस्तों इसका official advertisement Institute of Plasma Research और ये है डीएई के अंडर, मतलब कंबाइंड में है, बट डीएई के under Institute of Plasma Research नहीं आता है, बट ये इनका कोलैबोरेशन में ये भर्ती निकल के आया है। पोस्ट डिटेल की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हो project scientific assistant, project scientific assistant में है भर्ती और यहाँ पे सारे ब्रांच के लिए रखा गया है। और हाँ, अगर आपको ज्वाइनिंग करना चाहते हो तो आपको गांधीनगर गुजरात में ज्वाइनिंग होगा। जीआईडीसी है गुजरात गांधीनगर में जीआईडीसी है, वहां पे आप लोग को ज्वाइनिंग होगा। और ये पोस्ट डिटेल बताने से पहले आप लोग को दो जॉब अपडेट देना चाहूंगा जो Relevel के तरफ से आया है। और हाँ, और उस जॉब के लिए आपके पास डिग्री मैंडेटरी नहीं है, स्किल है तो चल जाएगा। आपके पास कोई भी स्किल होना चाहिए जिस स्किल के बेस में आप लोगों को जॉब मिल सकता है। और Relevel को क्या है वो बताने का जरूरत नहीं, ये एक अनअकैडमी के द्वारा जॉब platform है दोस्तों। यहाँ पे आप लोग को एक फ्री में टेस्ट देना होगा। टेस्ट में आप लोग को जितना अच्छा स्कोर रखेंगे तो उतना अच्छा जॉब और स्टार्टअप कंपनी आप लोग को ऑफर करेंगे। आपको रिज्यूम लेके जाना नहीं पड़ेगा, कंपनी आप लोग को ऑफर करेंगे। तो यहाँ पे आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हो दोस्तों, दैनिक भास्कर के तरफ से ये भर्ती निकल के आया है। दैनिक भास्कर आप लोग को पता होगा ये एक न्यूज कंपनी है यहाँ से सीनियर सॉफ्टवेयर इंजीनियर का भर्ती है, तो यहाँ पे 20 से 30 लाख पर एनम आपकी सैलरी पैकेज रखा गया है। और हाँ, इसके लिए आपको फ्री में एग्जाम देना पड़ेगा, जो यहाँ पे रजिस्टर कर सकते हो। रजिस्टर फॉर द टेस्ट यहाँ पे दिया गया है, यहाँ पे क्लिक करिए और रजिस्टर कर लीजिए। उसके बाद नेक्स्ट जॉब जो है यहाँ पे आप लोग देख सकते हो Urban Company. Urban Company अभी यहाँ पे ऑल इंडिया में बहुत ज़्यादा ही तेजी से बढ़ रहा है दोस्तों। यहाँ पे आप लोग को जॉब मिलने का चांस है, बट इसका सैलरी पैकेज थ्री से six lakh, three to six lakh per annum आप लोग को मिल रहा है, तो यहाँ पे भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। तो इस सब के लिए आपको एक फ्री टेस्ट देना होगा। यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, रजिस्टर फ्री फॉर फ्री, ये सबका डायरेक्ट लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूँ, चेकआउट करना। और बहुत सारा स्टूडेंट इसके जरिए में जॉब भी हासिल कर चुके हैं, तो आप लोग भी जाके आपकी ड्रीम जॉब ले लीजिए। अगर आपको जानना है कि कितने लोग, अ, ज्वाइन किए हैं Relevel के द्वारा, Relevel Achiever जरूर Twitter में सर्च कर लेना, तो वहां पे पता चल जाएगा कितने लोग Relevel के द्वारा उनका ड्रीम जॉब लिए हैं। तो चलिए दोस्तों, हम पोस्ट डिटेल की बात करते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कंप्यूटर एप्लीकेशन में चार पोस्ट है, जिसके लिए डिग्री मैंडेटरी है, डिग्री इन कंप्यूटर साइंस है, तो आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट जो पोस्ट आ रहा है इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए है, अठारह पोस्ट है और इसके लिए जो क्वालिफिकेशन चाहिए डिप्लोमा है, तो आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हो रिलेवेंट ब्रांच में। नेक्स्ट जो पोस्ट आ रहा है electronics, electronics and communication, electronics and instrumentation, इसके लिए दस पोस्ट है, डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल है, तो आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हो। ये सारे ब्रांच में अगर आपके पास डिप्लोमा है तो आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हो। इंस्ट्रूमेंटेशन में है पांच पोस्ट है, डिप्लोमा इन इंस्ट्रूमेंटेशन या कंट्रोल इंजीनियरिंग में है तो आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट जो है मैकेनिकल के लिए अट्ठाईस पोस्ट है। नेक्स्ट फिजिक्स के लिए सोलह पोस्ट है। मैकेनिकल में सबसे ज्यादा पोस्ट है और डिप्लोमा इन मैकेनिकल इंजीनियरिंग है तो आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हो। फिजिक्स के लिए यहाँ पे सोलह पोस्ट है। अगर साइंस में आप लोग की डिग्री है और फिजिक्स में है तो आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ पे देख सकते हो ये जो अपॉइंटमेंट पहले मैंने बताया था, ये जो जॉब है ये टेन ईयर बेसिस में, टेन ईयर बेसिस में आपको रखा जाएगा और बीस हजार plus H R A house rent allowances मिलेगा, twenty thousand plus H R A मिलेगा। एज लिमिट जो है वो थर्टी फाइव ईयर तक आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हो। और सिलेक्शन प्रोसेस जो होने वाला है ये परफॉर्मेंस इन इंटरव्यू, आपकी इंटरव्यू लिया जाएगा और इंटरव्यू में अच्छा परफॉर्मेंस रहा तो आप लोगों की सिलेक्शन हो सकता है। और एप्लीकेशन फी की बात करें तो टू हंड्रेड रुपीज आपको नॉन रिफंडेबल एप्लीकेशन फी देना पड़ेगा जनरल एंड ओबीसी कैंडिडेट के लिए। एससी एसटी कैंडिडेट के लिए बिल्कुल फ्री है, आप लोग आराम से फ्री में अप्लाई कर सकते हो। कैसे आपको अप्लाई करना होगा, यहाँ पे इसका जो लास्ट डेट है सत्रह जनवरी तक आप लोग को अप्लाई करना होगा। अभी ऑनलाइन इसका चालू हो चुका है सेवनटीन्थ जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी टू का लास्ट डेट है पाँच बजकर तीस पी एम में। इसका डायरेक्ट लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूँ, चेकआउट करना। और अप्लाई करने का ये है दोस्तों, ये पोर्टल, यहाँ पे आप लोग अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई ऑनलाइन दिया गया है, यहाँ से आप लोग अप्लाई कर सकते हो। इसके रिगार्डिंग कोई भी डाउट होगा तो कमेंट कर लेना। चलिए मिलते हैं, बाय बाय, जय हिंद।